हलो दोस्तों आप सभी कमेरे चैनल पर स्वागेत भायों हम आपको बता जारे एक बहुती बड़ी खबर अलवर पंचाय चुनाव 2020 को लेकर जियां भायों अलवर में पंचोर सरपंचों जी चुनाव होने वाले थे जिनके नामांकन भी भर चुके थे अब वो हो गए हैं रद जियां भायों सरकार ने जो नामांकन भरने के बाद पूरे सिस्टम को सील कर दिया है और अब एक नई डेट पर होंगे अलवर पंचाय ताकि मैंने कोई भी नई वीडिया डालू उसका नोटिपिकेशन सबसे पहले पोचेगा आपके पास तो चलो भायों स्टार्ट करते हैं देखे भायों खबर के अनुसार अलवर सरकान ने पंचाय चुनाव में सेक्षन की योग्यता आठी पास तो हटा दी लेकिन अचानक चुनाव अठकने से सरपंच पद के प्रत्याशियों को और बड़ी परिक्षा पास करनी हो पड़ेगी जिन ग्राम पंचायतों में 17 जनवरी को चुनाव होने थे और नामांकन भी जमा हो गये थे वहां सरपंच निता को आगे की तारीख तक अपने वोटरों को साधे रख है जिया भायो रोजाने खर्चे से बचने के लिए कुछ ने तो चुनाव कारालिये बंद ही कर दिये हैं जैसा कि आप में पिक्स देख रहे हैं भायो हुआ एसा है कि अलवर में जो प्रिथम चुनाव के चुनाव होने थे पंचो सरपंचों को 17 जनवरी को उनके नामांकर बंद कर दिये जिया भायो सरपंचों चुनाव जहां ठक गिये हैं वहां भूसे दावदारों ने तो अपने घर पर जो कारालिये खोल रखे थे वह बंद कर दिये हैं खर्चे से बचने का कोई तरीका नजर नहीं आ रहा था तो सब को लगता है कि अब तक वोटरों को पू उल्वर जिले में सोड़ा मीची आठ पंचाय समितियों के चुनाव प्रभावित हुए हैं पहले चलों में 22 32 वil नीमराण्या में 39 गरम पंचायतों के चुनाव अठक गिये हैं इन दोनों जगों पर पहले चलों में 71 गरम पंचायतों में चुनाव होने थे और दूसरे च्रण में मुंदावर में 46, कोटकासिम में 26, राजगण में 30, वह ठानाकाँजली में 38 में चुनाव प्रिभाईथ हुए है, तो भाईयों अलवर जिले में नीमराना और बांसूर जगे के चुनाव प्रिभाईथ हुए है, यहां पर चुनाव अठक ये हैं प्रथम चलण के कुल 140 ग्राम पंचायतों के चुनाव प्रिभायुत होए है जियां भायो इसी तरह तीसर चरण में लक्षमनगड में 22, उम्रेण में 28 और चुनाव अठक गये है इन दोनों जोगबर 50 ग्राम पंचायतों में चुनाव होने थे पूरे चुनाव अठक चुके हैं उनके नामांकर भी जब्त कर लिए गये हैं अब चुनाव 17 जनवरी को नहीं होंगे प्रिथम चुरण के तो बाई इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग नूज है अगर आपको वीडियो को लाइक करें वीडियो को सियर करें फेसू वार्टसफ सभी जगें ताकि अलवर के निवासियों तक यह वीडियो पहुंचे राश्तान के सभी जनता तक यह वीडियो पहुंचे इसलिए वीडियो को जज़दा सियर करें अगर आपको कोई भी कमें सबसे पहले पहुचेगा आपके पास तब वीडियों आज के तरह ही भायों जे हिंज जे भारत